हेलो एवरीवन, नमस्कार, सुप्रभात। स्वागत है आपका Magnet Brains banking के Current Affairs के सेशन में, जिसका नाम है current affairs daily dose. Magnet Brains Banking एक ऐसा यूट्यूब चैनल जो आपको प्रोवाइड कराता है free education with maintain 100% educational quality. तो अगर आप क्वालिटी एजुकेशन में विश्वास करते हैं तो Magnet Brains banking को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और जितना हो सके शेयर कीजिए। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं 27 October के लिए क्या Current Affairs है आपके लिए। उससे पहले आज का मोटिवेशनल कोट क्या है आपके लिए। You can not change your future but you can change your habits and surely your habits will change your future. मतलब ये कि आप अपना भविष्य नहीं बदल सकते, लेकिन आपकी आदतें तो बदल सकते हैं। और ऐसा कलाम साहब कहते हैं कि उन्हें पूरा विश्वास है कि अगर आप अपनी छोटी-छोटी आदतें बदल लेंगे तो ये आदतें एक दिन आपका भविष्य बदल देगी। मतलब ये कि आप बैठे-बैठे कुछ नहीं होता, आपको कुछ तो परिवर्तन लाना होगा और परिवर्तन आप भविष्य में नहीं ला सकते, अपनी आदतों में ला सकते हैं। तो अपनी हैबिट्स को, अपनी आदतों को बदलिए, पता करिए कि किन आदतों के कारण नुकसान हो रहा है, किसमें क्या सुधार करना है, और ये छोटी-छोटी आदतें एक दिन आपको सफलता दिलाएंगी, आपका भविष्य जो है बदल देंगी। तो काफी इंस्पिरेशनल थॉट है ये कलाम सर का, और मुझे लगता है कि हमें भी इससे अपने जीवन में उतारना चाहिए, क्योंकि हमारी वो छोटी-छोटी हैबिट्स अगर हम सुधार लेंगे तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं हर दिन हम अपने से किए गए वादों को पूरा कर पाएंगे, अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएंगे। चलिए दोस्तों, आज के डे का इंपॉर्टेंस क्या है तो मैं आपको बता दूं, the Indian Army celebrates October 27 every year as Infantry Day. इसे किस रूप में मनाया जाता है? इन्फेंट्री डे के रूप में मनाया जाता है। When the first battalion of Sikh regiment of Indian Army fought battle to accomplish victory over the first attack on Indian soil by the Pakistan Army and Lashkar invader on 27th October. मतलब ये कि 27 October को पाकिस्तान की आर्मी ने आजादी के बाद भारत की सरजमी पर जो पहला हमला किया था लश्कर और पाकिस्तान आर्मी ने, उसके खिलाफ जो है सिख रेजिमेंट की जो पहली बटालियन है उसने लड़ाई लड़ी थी, है ना। और क्योंकि ये पाकिस्तान जम्मू कश्मीर छीनना चाहता था, <clears throat> उस लड़ाई की याद में, उस शौर्य के प्रतीक के रूप में इन्फेंट्री डे हर साल 27 October को मनाया जाता है। और दोस्तों इस साल जो है ये बेसिकली 76th infantry day basically मनाया गया है, तो आप याद रखेंगे 27th of October को मनाया जाता है इन्फेंट्री डे, जब पहली बार भारत ने कश्मीर हथियाने के, भारत से कश्मीर हथियाने और कश्मीर लेने के उद्देश्य से पाकिस्तान ने तुरंत 1947 में ही हम पर हमला कर दिया था। और 27 October को जैसे हम आजाद हुए 15 अगस्त 1947 को, उन्हें देखिए 27 October को हम पर, हम पर हमला कर दिया था। मतलब ये देखिए कितनी अच्छी भावनाएं थी इनको लेकर। एक तो हमने इन्हें जमीन दी, हमने जो है एक जो है अलग से देश इन्हें सौंप दिया, और कहा कि भैया आप खुश रहो अपने इलाके में, लेकिन इन्हें और चाहिए था और दो महीने बाद ही इन्होंने जो है फिर से हमला कर दिया। और उसी हमले के जो है स्मृति में, या ये कह लें कि हम जितनी वीरता से लड़े उसकी स्मृति में जो है हर साल मनाया जाता है बेसिकली इन्फेंट्री डे 27 October को, आपको याद रखना है। होमवर्क क्वेश्चन जो मैंने आपको दिया था, which player has been chosen as the brand ambassador of third T twenty cricket world cup for the visually impaired. मतलब ये कि विजुअली इंपेयर्ड के लिए जो है वर्ल्ड कप के लिए किस प्लेयर को जो है बनाया गया है, क्या क्या बनाया गया, एम्बेसडर बनाया गया है। तो एम्बेसडर जो है आपको बता दूं महेंद्र सिंह धोनी नहीं, सचिन तेंदुलकर नहीं, युवराज सिंह को बनाया गया। Yuvraj Singh have become the brand ambassador of T twenty world cup. आपको बता दूं तीसरा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है जो इंडिया में हो रहा है। पहला बारह में हुआ था, फिर दूसरा सत्रह में हुआ था, बाईस में हो रहा है। मतलब हर पांच साल में नेत्रहीनों का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होता है और अभी फिलहाल ये भारत में ही आयोजित किया गया है इतने वर्षों में। क्लियर है? चलिए अब आगे बात करते हैं, World Development Information Day is celebrated on which date. विश्व विकास सूचना दिवस जो है वो कब मनाया जाता है, ये भी मैंने आपको होमवर्क दिया था। तो दोस्तों आपको बता दूं विश्व विकास सूचना दिवस जो है वो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ October को जो है बेसिकली मनाया जाता है, 24 October को। 1972 से जो है बेसिकली इसकी शुरुआत हुई थी। 1972 से यूनाइटेड नेशन ने दुनिया का ध्यान डेवलपमेंट से संबंधित समस्याओं पर फोकस करने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने 24 October को जो है मनाना शुरू किया। 1972 से वर्ल्ड डेवलपमेंट इंफॉर्मेशन डे, विश्व विकास सूचना दिवस, आप ध्यान रखेंगे। 1972 से शुरू हुआ, 24 October को मनाया जाता है। और मनाता कौन है? यूएन, बोले तो यूनाइटेड नेशन मनाता है, ये आप याद रखेंगे। ट्वेंटी फोर्थ October को खुद यूनाइटेड नेशन भी स्टेब्लिश हुआ था और इसी दिन वर्ल्ड डेवलपमेंट इंफॉर्मेशन डे भी मनाया जाता है। हेडलाइंस की बात करें दोस्तों, क्या है हेडलाइंस? तो आज की पहली हेडलाइंस है India fines Google rupees 1337 crore, मतलब तेरह करोड़ रुपए का फाइन जो है इंडिया ने गूगल पर लगाया है for abusing its dominant position. मतलब यह कि अपनी प्रमुख स्थिति और खास स्थिति का फायदा उठाकर गूगल ने जो है बेसिकली कुछ अनफेयर काम किए जो कॉम्पिटिटिवनेस के विरुद्ध थे, स्वस्थ प्रतिस्पर्धा के खिलाफ थे, है ना, अपनी पोजीशन का दुरुपयोग किया और इसी कारण से इंडिया ने तेरह करोड़ रुपए का जुर्माना गूगल पर लगाया। अब गूगल पर यह जुर्माना क्यों लगाया गया है, कौन सी संस्था ने लगाया है, आज हम इस पर बात करने वाले हैं। फिर बात करेंगे तो cyclone Sitrang hit densely populated area in Bangladesh, India region affected. मतलब ये कि जो सितरंग नाम का साइक्लोन है, सितरंग नाम का तूफान जो आया, चक्रवाती तूफान जो आया, उसने बांग्लादेश के कई निचले इलाकों में हिट किया और भारत के भी बहुत सारे इलाके जो हैं वो प्रभावित हुए प्रभावित हुए। हम जानेंगे कि ये सितरंग तूफान क्या है, इसका नाम ये कैसे पड़ा और किस देश ने इसका नाम ये रखा है ना। तो ये सब हम आज जानेंगे। सितरंग साइक्लोन के बारे में आपसे बता दें कि बांग्लादेश में आया है ये तूफान। भारत के भी कई जो है नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं जहां पर इसकी वजह से बारिश हुई है ना। तो इसके बारे में जानना बहुत जरूरी है हमारे लिए, जो हम जानेंगे। एना मे वोंग है ना, ये नाम है Anna May Wong, set to become the first Asian American to feature on US currency. मतलब एना मे वोंग जो है ये बेसिकली इनकी तैयारी हो चुकी है इनको अमेरिकन करेंसी पर प्रिंट कराने की, मतलब इनका चेहरा होगा एना मे वोंग जो है, और ये पहली अमेरिकन एशियन होंगी जो अमेरिकन करेंसी पर दिखेंगी और अमेरिकन करेंसी पर फीचर होंगी। तो आपसे पूछा जाएगा कि हाल ही में अमेरिकन करेंसी पर दिखने वाली पहली एशियन अमेरिकन का नाम, तो आप बता देंगे एना मे वोंग। इनके बारे में भी जानेंगे कौन है, क्यों अमेरिका में इतनी इंपॉर्टेंस इनको मिल रही है, ये कौन से मूल की हैं, अगर ये एशियाई हैं तो ये कहाँ की रहने वाली हैं, वो सब हम इन पर बात करेंगे। Rishi Sunak, Rishi Sunak become the youngest UK PM in two countries takes office. मतलब ये कि जो दो सदियों में यहां पर मैं इसको जो है कंट्रीज पढ़ रहा हूं, मुझे पढ़ना चाहिए बेसिकली सेंचुरीज, है ना। Rishi Sunak youngest UK PM in two centuries takes office, मतलब ये कि दो सदियों में ब्रिटेन के सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री बने, क्लियर है, और ऑफिस संभाला किसने, ऋषि सुनक ने। ये आप ध्यान रखेंगे, ऋषि सुनक जो है उनका भारत से क्या रिश्ता है। और दूसरी बात आपको बता दें कि ऋषि सुनक जो है वो किस के किस उम्र के हैं, कब उनका जन्म हुआ था और कैसी परिस्थितियों में जो है वो फाइनली ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बने, उस सब पर हम आज चर्चा करेंगे क्योंकि हमारे लिए ये टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद फिर disarma we disarmament week 2022 celebrates on 24 to 23 October, sorry 30 October, 24 से 30 अक्टूबर अभी चल रहा है, 27 अक्टूबर, 24 से 30 अक्टूबर तक डिसआर्मामेंट वीक जो है वो मनाया जाता है, मतलब कि निशस्त्रीकरण सप्ताह जो है वो मनाया जाता है। अभी जो निशस्त्रीकरण सप्ताह 2022 का मनाया जा रहा है वो कब से कब तक, 24 से 30 अक्टूबर तक मनाया जाता है, ये आप याद रखेंगे, क्लियर है। उसके बाद फिर India's first migration monitoring system inaugurated in Mumbai, है ना। इंडिया का पहला migration monitoring system, migration monitoring मतलब पलायन का पर नजर रखने वाला सिस्टम है। अब ये किसके पलायन पर नजर रखेगा, कैसे नजर रखेगा और इसका उद्देश्य क्या है और किस राज्य में या किस देश में इसको शुरू किया गया है। तो जैसे कि यहां पर मुंबई लिखा है, मतलब महाराष्ट्र में शुरू किया गया, पर उद्देश्य क्या है, क्यों शुरू किया है, किसकी मॉनिटरिंग कर रहा है ये सिस्टम, ये सब हम आज जानेंगे अपनी चर्चा में। उसके बाद फिर बात करें तो अयोध्या का जो दीपोत्सव है उसने Guinness book of world record बनाया है।
15.76 लाख जो है वो दिए लगाए गए या जलाए गए और इतने दिए एक साथ लगाने का ये रिकॉर्ड है। अयोध्या ने अपना ही पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया और 15.76 लाख दिए जो हैं वो लगाए गए अयोध्या में, ये आप याद रखेंगे। क्लियर है? Guinness book of world record ने जो है इसको मान्यता भी दी है। तो ये भी कहीं ना कहीं एक सकारात्मक और ऊर्जावान खबर, क्योंकि दो साल से जो कोरोना के जो है कारण, जो मायूसी थी बाजार में, जो मायूसी थी जनता में, कहीं ना कहीं ये प्रतीक है कि अब वो कोरोना के उस झटके से जनता बाहर निकल चुकी है और अब जो है वो आगे बढ़ना चाहती है और आगे के लक्ष्यों पर ध्यान देना चाहती है। तो ये इसी बात का प्रतीक है। Well done Ayodhya. Honesty shops has been opened in Kerala. Kerala में ईमानदारी की दुकानें खुल गई हैं और ये ईमानदारी की दुकानें क्या हैं, इन पर क्या मिलेगा, कौन इन्हें खरीदेगा और इन्हें ईमानदारी की दुकान क्यों कहा जा रहा है और केरला में ये किस जगह पर खोली गई हैं, किसके द्वारा खोली गई हैं, इन सब पर आज हम अपने वीडियो में बात करेंगे। फिर बात करते हैं former cricketer Yuvraj Singh named brand ambassador of T twenty world cup for the blinds. मैंने होमवर्क में भी ये क्वेश्चन आपको दिया था कि युवराज सिंह जो है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो ब्लाइंड्स का होता है उसमें बेसिकली ब्रांड एम्बेसडर चुने गए हैं और बनाए गए हैं। और ये कब से शुरू हुआ ये वर्ल्ड कप और इसके कैप्टन जो है वो कौन है और किस किस ने अभी तक जो है ये वर्ल्ड कप जीता है और ये कौन से नंबर का वर्ल्ड कप हो रहा है, ये सब पर जो है आज हम बात करेंगे अपने डिस्कशन में। FATF financial action task force जो है उसने म्यांमार को ब्लैकलिस्ट कर दिया है और calls for due diligence to transactions in nation, मतलब एफएटीएफ ने म्यांमार को ब्लैकलिस्ट कर दिया और राष्ट्र में लेन देन के लिए एक उचित परिश्रम का जो है वो आह्वान किया है। मतलब कहने का मतलब ये कि बेसिकली ट्रांजैक्शन सही जगह किए जाएं, पैसे का उपयोग सही जगह किया जाए, ये सब जो है वो आह्वान किया है एफएटीएफ ने और ब्लैकलिस्ट किया किसको, म्यांमार को। आपको पता है कि म्यांमार में भी सैनिक शासन चल रहा है, लोकतंत्र नहीं हुआ है वहां पर अभी फिलहाल, तो चुनाव वहां पर नहीं हुए हैं, तो कहीं ना कहीं तानाशाही का वो प्रतीक है और इसी वजह से जो है यहां पर पैसे का गलत उपयोग जो है वो हो रहा है और इसीलिए ब्लैकलिस्ट किया है एफएटीएफ ने किसको, म्यांमार को। चलिए शुरू करते हैं आज का पहला question. The Competition Commission of India recently imposed a fine of rupees 1337 crore rupees on Google. When was Google established? है ना, क्वेश्चन एकदम साफ है कि भैया बताइए कि competition commission of India, Hindi में बोलते हैं भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने हाल ही में गूगल पर तेरह करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया। बताइए गूगल की स्थापना कैसे, कब हुई? तो आपको बता दूं सर्ज, सर्गेई ब्रिन और लैरी पेज, इन्होंने जो है गूगल की स्टैब्लिशमेंट किया था, है ना। अमेरिका में गूगल की स्थापना हुई थी। और ईयर जो है अगर आ, मैं बताऊं आपको तो बेसिकली ये इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि गूगल जो है वो बड़ी कंपनी है, है ना। गूगल के सीईओ जो है बेसिकली सुंदर पिचाई हैं जो भारतीय मूल के हैं, और गूगल की जो पेरेंट कंपनी है वो अल्फाबेट है।
है ना। और अगर भारत ने गूगल पर जुर्माना लगाया तो डेफिनेटली कोई बात रही होगी। क्या ऐसा रीजन रहा कि गूगल को ये जुर्माना लगाना पड़ा? तो आपको बता दूं, गूगल का एक प्लेटफॉर्म है जिसे बोलते हैं एंड्रॉइड, और एंड्रॉइड जो है वो अभी मार्केट लीडर कहला सकता है ऑपरेटिंग सिस्टम के मामले में, मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम के मामले में। लेकिन बेसिकली ज्यादा फायदा कमाने के चक्कर में गूगल ने कुछ अनफेयर काम किए, कुछ स्वस्थ प्रतिस्पर्धा की लिमिट से ज्यादा बाहर जाकर जो है कुछ ऐसे काम किए जो दूसरी कंपनियों के लिए नुकसानदायक थे, और इसी वजह से कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने जो है जुर्माना लगाया है। आपसे पूछा जाएगा कि भैया गूगल का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ, तो 1998 में, 1998 में हुआ था। लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन के द्वारा इसका एस्टेब्लिशमेंट किया गया था, ये इसके फाउंडर थे। अच्छा, उसके बाद फिर बात करें तो भैया हमारी जो कंपटीशन वॉचडॉग है, बोले तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है ना, ने गूगल पर जो है जुर्माना लगाया, जो कि अल्फाबेट की सब्सिडरी है। मतलब गूगल की पेरेंट कंपनी कौन सी है? अल्फाबेट, वो आप ध्यान रखेंगे, है ना। तो तेरह करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया for engaging in anti competitive behaviour with regard to Android mobile device. मतलब एंड्रॉयड मोबाइल डिवाइस से संबंधित एक गैर प्रतिस्पर्धी जो है आचरण के लिए जो है ये जुर्माना लगाया गया है। बेसिकली कुछ ऐसा जो नहीं किया जाना चाहिए था, दूसरी कंपनियों को उससे नुकसान हुआ और गूगल ने अपने पावर का और अपनी पोजीशन का जो है वो गलत इस्तेमाल किया, इसलिए तेरह करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया। आप ध्यान रखेंगे, है ना, गूगल का एस्टेब्लिशमेंट होता है 1998 में, ठीक है, और लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन ने जो है इसका एस्टेब्लिशमेंट किया था। अभी फिलहाल जुर्माना लगाया भारत ने। और सीईओ गूगल के कौन है? तो सीईओ गूगल के हैं Sundar Pichai. Google was penalized by India's Competition Commission for abusing its dominant position in numerous region within the Android mobile device ecosystem, है ना। मतलब ये कि अपनी पोजीशन का गलत इस्तेमाल करते हुए जो है गूगल ने दूसरी कंपनियों को नुकसान पहुंचाया। और दूसरी बात यह कि कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने इसीलिए इसे दंडित किया। आपको बता दूं 4 सितंबर 1998 को जो है मेनलो पार्क कैलिफोर्निया में गूगल का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था और गूगल के जो फाउंडर्स थे वो थे लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन, ये आप याद रखेंगे। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट अगला जो क्वेश्चन है फ्रेंड्स वो है cyclone Sitrang plugged into heavily populated low lying parts of which country. मतलब ये कि चक्रवात सितांग जो है वो डैश देश के भारी आबादी वाले निचले इलाकों में जो है गिर गया, या ये कह लें कि आके लग गया या आग शुरू हो गया। तो अब ये जो चक्रवात है वो कहां पर शुरू हुआ? ताइवान में, म्यांमार में, बांग्लादेश में, श्रीलंका में। तो जैसा कि मैंने इंपॉर्टेंट न्यूज मतलब कि हेडलाइंस में आपके साथ डिस्कस किया था, जो तूफान आया है वो बांग्लादेश में आया है। कहां पर आया है? बांग्लादेश में, ध्यान रखेंगे। और तूफान का नाम क्या है? सितरंग, है ना। बेसिकली यहां पर इसका जो नाम है सी त्रांग है, सीतरांग। अब ये सीतरांग जो है ये तूफान है और ये तूफान कहां पर आया? बांग्लादेश में। बाकी इस तूफान के बारे में और जानकारी मैं आपको दे दूं, बताऊं, the name was chosen from the list of 169 likely tropical storm names issued by India's meteorological department 2022। मतलब ये कि भारत के मौसम विभाग के द्वारा एक सौ उनहत्तर नाम जो हैं वो 2020 में बताए गए, पब्लिश किए गए, क्लियर है, और उन एक सौ उनहत्तर नामों में से एक जो है वो चुना गया है इसका नाम। लेकिन आपको बता दूं कि ये नाम जो है वो थाईलैंड के द्वारा दिया गया। किसके द्वारा दिया गया है? थाईलैंड के द्वारा। Thailand given this name Sitrang. आपसे पूछा जाए सितरंग तूफान को ये नाम जो है वो किसने दिया, तो आप बता दें कि भैया this name was chosen by Thailand. Thailand ने जो है ये नाम जो है चूज किया था या सजेस्ट किया था, है ना, बेसिकली। और इसकी भी एक कहानी है, वो कहानी मैं आपको बताऊं तो बेसिकली दुनिया भर से, मतलब साउथ एशिया से बात करें, हमारे इलाके से, तो करीब तेरह ऐसे देशों से पहले भारत के मौसम विभाग ने तेरह विश्व मौसम विज्ञान संगठन के सदस्यों के साथ बातचीत के बाद 2020 में संभावित एक सौ उनहत्तर नामों की सूची जारी की थी। प्रत्येक को तेरह नाम प्रस्तुत करने का अवसर दिया। मतलब यह कि भारत और उसके जो पड़ोसी देश हैं वो तेरह हैं और हर देश तेरह नामों का सजेशन देगा। जैसे आप फॉर एग्जांपल देख लें यहाँ पर Bangladesh, Iran, India, Myanmar, Oman, Pakistan, Sri Lanka, Thailand, UAE, Yemen, Maldives, Qatar और सऊदी अरेबिया, ये तेरह देश हैं और हर देश तेरह नामों का सजेशन दिया। इस तरह से टोटल 169 नेम्स हो गए और एक सौ उनहत्तर देशों में जो है बेसिकली प्रायोरिटी के आधार पर ये हर साल नाम इनमें से कोई एक नाम जो है लिया जाता है। तो इस बार जो सितरंग नाम है वो किसके द्वारा किसके द्वारा सजेस्ट किया गया था दुनिया की मौसम विज्ञान संस्थान को? थाईलैंड के द्वारा। आपसे पूछा जाएगा कि भैया ये सितरंग नाम किसने दिया, तो सितरंग नाम जो है वो थाईलैंड ने दिया, आप याद रखेंगे। भारत के बहुत सारे इलाकों में, जैसे देखिए यहां पर ये उड़ीसा वगैरह है और ये पूरी तरह से भारत के ऊपर भी छाया हुआ है, क्लियर है। यहाँ ये बांग्लादेश भी है और यहाँ पर जो है बेसिकली ये नॉर्थ ईस्ट का इलाका भी भारत का। हम बात करें अगर मिजोरम की, हम बात करें असम की, हम बात करें त्रिपुरा की, है ना, हम बात करें मेघालय की, इन सब राज्यों में जो है बारिश हुई और इसी तूफान के कारण हुई। और आपको बता दें कि तेरह देश हैं जिन्होंने इन नामों का सजेशन दिया। आपसे ये भी पूछा जाएगा सितरंग नाम का तूफान का नाम जो है किस देश ने दिया, तो आप बोलेंगे थाईलैंड ने दिया, थाईलैंड ने दिया, थाईलैंड ने दिया। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं। Anna May Wong would be the first Asian American to feature on US currency, है ना। अब भाई यूएस करेंसी पर बेसिकली फोटो आना बहुत बड़ी बात है। जैसे सोचिए, आप सोच के देखिए एक बार भारत के नोटों पर अगर किसी की फोटो आती तो कितना सम्मान और गर्व की बात होती। फिलहाल भारत में ये सम्मान सिर्फ महात्मा गांधी को प्राप्त है। ये इतना ही बड़ा सम्मान अब अमेरिका में मिलने जा रहा है एना मे वोंग को। किसको मिलने जा रहा है?
एना मे वोंग को मिलने जा रहा है, है ना, और पूछा जा रहा है कि भैया ठीक है, उनको ये अवार्ड जो है बेसिकली ये आ, कहते हैं कि उपलब्धि हासिल हो रही है कि अमेरिका में नोटों पर, करेंसी पर उनका चेहरा होगा, तो ये किस जो है फील्ड से बिलोंग करती थी? तो आपको बता दें कि ऑप्शन है लिटरेचर, साइंस, एक्टिंग, पॉलिटिक्स। तो आपको बता दूं कि ये जो एना मे वोंग है ये बेसिकली एक्टिंग क्षेत्र से बिलोंग करती थी, मतलब ये एक्ट्रेस थी, है ना, और इनकी याद में इनको मेमोरेट करते हुए स्मृति में जो है बेसिकली अमेरिका की करेंसी पर अब जो फोटो रहेगा वो एना मे वोंग का होगा। ये चाइनीज अमेरिकन थी जो वहां पर रहती थी और एक्ट्रेस पूरे वर्ल्ड में जो फेमस हुई, चाइनीज अमेरिकन। एना मे की ये तस्वीर है, आप देख सकते हैं, है ना, जिससे आपको इन्हें पहचानने और याद करने में हेल्प मिलेगी। Anna May Wong born in Los Angeles, मतलब ये अमेरिका में ही पैदा हुई थी, लेकिन ये कि इनके माता पिता जो हैं वो चाइनीज और है ना ताइशानीज थे, है ना। तो अब ये जो बेसिकली चाइनीज अमेरिकन ये जो मैडम थी, ये इनका जन्म हुआ था 1905 में लॉस एंजलिस में, यूनाइटेड स्टेट्स में, और इनकी डेथ हुई 1961 में। क्लियर है, अमेरिका कैलिफोर्निया में। अच्छा, उसके बाद फिर इनका जो बेसिकली करियर रहा वो जैसे मूक फिल्म है, साइलेंट फिल्म, उनमें उसमें एक्टिंग की इन्होंने, है ना। फिर आवाज आ गई उन फिल्मों में, टेलीविजन पर, है ना, मंच पर, स्टेज पर और रेडियो, ये सब में जो है इनका करियर भरा फैला रहा, इन्होंने काम किया, ठीक है, और काफी सम्मान प्राप्त है ये अपने देश में, मतलब अमेरिका में, और चाइनीज अमेरिकन एक्ट्रेस है, और इन्हीं को जो है वो अब अमेरिका की करेंसी पर इनका फोटो प्रिंट किया जा रहा है, तो ये इनके लिए सम्मान की बात है। आपसे पूछा है कि कौन से मूल के, तो चाइनीज मूल की, हालांकि जन्म इनका अमेरिका में हुआ। Britain's youngest PM Rishi Sunak took office in two centuries, how old is he? मतलब दो सदियों में ब्रिटेन के सबसे कम उम्र के पीएम ऋषि सोनक ने पदभार संभाला। तो ये जो ऋषि सोनक भाई साहब हैं, ये कितनी उम्र के हैं? क्या वो 41 ईयर एज के हैं, क्या वो 42 के हैं, क्या 43 के हैं, या वो 44 के हैं? तो आपको बता दूं मई 1980 में पैदा हुए, है ना, ध्यान रखेंगे आप, मई 1980। तो ये जो पीएम साहब हैं ये केवल 42 साल के, कितने साल के? केवल 42 साल के, ओनली 42 ईयर ओल्ड, केवल 42 साल के हैं, काफी यंग हैं। और ये ब्रिटेन के इतिहास में 200 वर्षों 200 वर्षों के इतिहास में बेसिकली सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री ये बने हैं। क्लियर है, बड़ी बात है इस अचीवमेंट को हासिल करना। ऋषि सोनक के बारे में मैं आपको कुछ और बातें बताऊं तो ऋषि सोनक जो हैं वो ब्रिटेन के सेवेंटी नाइन्थ प्राइम मिनिस्टर बने।
है ना। ये ऋषि सुनक जी हैं, है ना। और ये ब्रिटेन के कौन से नंबर के प्राइम मिनिस्टर बने? सेवेंटी नाइन्थ प्राइम मिनिस्टर बने। इनका जन्म 12 मई 1980 को हुआ था, ट्वेल्थ मई 1982 को, सॉरी 1980 को। और 42 जो है फिलहाल इनकी एज है, 42 साल के हैं, है ना। और साउथहैम्पटन हेम्पशायर इंग्लैंड में जो है इनका जन्म हुआ था, है ना। और पॉलिटिकल पार्टी इनकी कंजर्वेटिव पार्टी है, ठीक है। इनकी शादी हुई अक्षता मूर्ति से, 2009 में इनकी शादी हुई है, है ना। और 2022 में ये पीएम बन रहे हैं। बच्चे हैं दो इनके, है ना। और दूसरी बात ये कि एक सबसे बड़ा जो मैं आपको संबंध बताऊं भारत से, तो वो ये है कि भारत में जो है इनकी शादी हुई किससे? एन नारायण मूर्ति जो हमारे इंफोसिस के फाउंडर हैं, है ना, उनकी बेटी से इनकी शादी हुई। एन नारायण मूर्ति की बेटी है अक्षता मूर्ति, ठीक है। और इनकी जो सासू माँ है, मतलब ये कि मदर इन लॉ है, वो है सुधा मूर्ति। और ब्रदर इन लॉ जो है वो बेसिकली बात करें तो रोहन जो है मूर्ति बेसिकली इनके ब्रदर इन लॉ है। तो ये सारा कुछ जो मैंने आपको बताया है, भारत से गहरा कनेक्शन है इनका, है ना। और ऋषि सुनक जो है वो भारत अब बड़ी उम्मीद से जो है इनकी तरफ देख रहा है, क्योंकि ब्रिटेन और भारत के संबंध जो है अब इन्हीं पर डिपेंड करेंगे काफी हद तक। और दूसरी बात यह कि ब्रिटेन में रहने वाले भारतीयों का जो है कैसे भला हो सकता है, ये भी डेफिनेटली ऐसा इंडियन सोच रहे हैं कि अब इनकी तरफ से हेल्प मिलेगी, क्योंकि ये भी भारतीय मूल के हैं, तो कहीं ना कहीं वो हमारी बातों को समझेंगे, मेरी परेशानियों को समझेंगे। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस ऋषि सुनक जी, आप बने ब्रिटेन के सेवेंटी नाइन्थ प्राइम मिनिस्टर। अच्छा, आपसे पूछा था किसकी जगह पर बने, तो लिज ट्रस जो कि सेवेंटी एट्थ प्राइम मिनिस्टर बनी थी, और लिज ट्रस जो है वो बेसिकली बोरिस जॉनसन की जगह पर बनी थी। Boris Johnson seventy seventh prime minister थे, Liz Truss seventy eight prime minister बनी, और ऋषि सुनक जो है सेवेंटी नाइन्थ प्राइम मिनिस्टर बने। ये आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, disarmament week is observed every year from 24 to 30th October, which advance advances an important agenda of, मतलब निशस्त्रीकरण सप्ताह हर साल 24 से 30 अक्टूबर तक मनाया जाता है, जो डैश के महत्वपूर्ण एजेंडा को आगे बढ़ाता है। मतलब ये कि निशस्त्रीकरण सप्ताह जो 24 से 30 अक्टूबर को मनाया जाता है, ये किसका एजेंडा है, किसके एजेंडे को आगे बढ़ाता है? क्या ये यूनेस्को का एजेंडा है, United Nation Educational and Scientific Cultural Organisation? जी नहीं। क्या ये ओपीसी का एजेंडा है, Organisation for Prohibition of Chemical Weapons? बिल्कुल नहीं। क्या ये सिपरी का एजेंडा है, Stockholm International Peace Research Institute? बिल्कुल नहीं। ये जो निशस्त्रीकरण का एजेंडा है ये यूनाइटेड नेशन का है। किसका है ये? यूनाइटेड नेशन का है, आप याद रखेंगे, है ना। यूनाइटेड नेशन डिसआर्मामेंट वीक 1972 से इसकी शुरुआत हुई थी, है ना। और इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताएं तो बेसिकली यूनाइटेड नेशन डिसआर्मामेंट जो है कमीशन का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1952 में। ये कमीशन कब बना था? उन्नीस सौ बावन में बना था। यूनाइटेड नेशन डिसआर्मामेंट कमीशन का जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है, ये भी आप याद रखेंगे।
है ना। फिर उसके बाद बात करें, देखिए यूएनडीसी बोले तो United Nation Disarmament Commission, establishment 1952 में, हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में, है ना। और यूनाइटेड नेशन डिसआर्मामेंट कमीशन के हेड जो हैं वो है हैन ताई सॉन्ग। हैन ताई सॉन्ग जो है वो इसके हेड हैं, ये भी आप याद रखेंगे। India's first migration monitoring system inaugurated in Mumbai, मतलब ये कि भारत का पहला माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम मुंबई में जो है इसका उद्घाटन हुआ। The system provides updated information about what, मतलब ये कि भारत का पहला माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम मुंबई में उद्घाटन किया गया। यह सिस्टम डैश के बारे में अद्यतन जानकारी प्रदान करता है। क्या ये प्रेग्नेंट महिलाओं के जो है या प्रवासी महिलाओं, गर्भवती महिलाओं के बारे में जो है इन पर नजर रखता है? क्या ये बेसिकली लैक्टेटिंग वुमेन मतलब कि स्तनपान कराने वाली महिलाओं पर नजर रखता है, उनके माइग्रेशन पर नजर रखता है, या फिर या चिल्ड्रन या बच्चों को जो माइग्रेट हो रहे हैं उन पर नजर रखता है? कहने का मतलब ये है कि जब महिला गर्भवती होती है और मान लीजिए वो किसी और डिस्ट्रिक्ट में है, लेकिन उसके बाद वो कहीं और माइग्रेट हो गई काम के तलाश में, उनका परिवार कहीं और शिफ्ट हो गया, तो ये माइग्रेंट सिस्टम, माइग्रेशन सिस्टम जो है ये बेसिकली ट्रेस करेगा उस वुमेन को कि उसका मूवमेंट कहाँ हुआ, यानी कि वो जो है कहाँ शिफ्ट हो गई, कहाँ पर जो है माइग्रेट की गई, उनका ध्यान रखा जाए ताकि, और लैक्टेटिंग वुमेन जो स्तनपान करा रही हैं उन, उनको भी निगरानी में रखा जाएगा। और दूसरी बात ये कि चिल्ड्रन और बच्चे भी अगर माइग्रेट हो रहे हैं तो ये सब जो है बेसिकली कहीं ना कहीं सही है। So the right answer is option D. Migration monitoring system जो कि शुरू किया गया मुंबई में, है ना, और ये इन सभी कारणों से प्रवासी भारतीय गर्भवती महिलाओं, स्तनपान कराने वाली महिलाओं और बच्चों, इन सब का ध्यान रखने के लिए, इनके जो है माइग्रेशन होने पर इनका ध्यान रखने के लिए जो है ये माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम बनाया गया। अच्छी पहल है महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। अच्छा, ये जो है वो इंडिया का पहला माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम है, है ना, और ये जो है Maharashtra women and child development minister Mangal Prabhat Lodha ji के द्वारा शुरू किया गया। अब आप बोलोगे महाराष्ट्र के महिला बाल विकास मंत्री कौन है, तो आप बोलेंगे मंगल प्रभात लोढ़ा। मंगल प्रभात लोढ़ा जो है ये बेसिकली कौन है, तो ये है माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम जो है बेसिकली इसको इनॉग्रेट करने वाले और women and child development minister है, मंत्री हैं। महाराष्ट्र की अगर बात करें तो महाराष्ट्र का स्थापना जो है वो 1960 में हुई थी, 1960 में 1 मई को, 1 मई 1960 को। महाराष्ट्र के गवर्नर इस समय हैं भगत सिंह कोश्यारी, महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर है एकनाथ शिंदे। और बेसिकली विधानसभा में जो सीट है वो 288 सीट है और विधान परिषद में जो सीट है वो 78 सीट है, ये आप याद रखेंगे। क्लियर है, है ना? ये जरूरी है, पूछा जाता है विधानसभा में महाराष्ट्र की कितनी सीट है, 288, और विधान परिषद में 78। क्लियर है, उम्मीद है आपको ये याद रहेगा। ये जो है महाराष्ट्र का मैप है, हालांकि हम सब पहचानते हैं बहुत अच्छे से।
अगली बात दोस्तों हम करते हैं, Ayodhya Deepotsav breaks its own Guinness record with 15.76 lakh diya. What is the regional language of Ayodhya? दोस्तों अभी आपको बता दूं कि 21 तारीख को जब दीपावली मनाने से कुछ दिन पहले एक रिकॉर्ड बना, और ये रिकॉर्ड जो है वो कहां पर बना? अयोध्या में बना। अयोध्या में दीपावली से पहले हर की सॉरी राम की पौड़ी जो जगह है सरयू नदी के किनारे 15.76 लाख दिए जो है वो यहां पर जलाए गए और ये अपने आप में Guinness book of world record में दर्ज किया गया। अयोध्या की क्षेत्रीय भाषा क्या है? तो दोस्तों आपको बता दूं अयोध्या की जो क्षेत्रीय भाषा हिंदी इंग्लिश नहीं है, मगधी भी नहीं है, अवधी भाषा जो है अयोध्या की। हालांकि हिंदी भाषी क्षेत्र है लेकिन वहां की जो लोकल लैंग्वेज है वो क्या है? तो वो है अवधी। अवधी भाषा जो है वो अयोध्या में चलती है। इसके बारे में और पॉइंट्स जो है देखें हम तो सिंपल अयोध्या जो है जैसे कि इंपॉर्टेंट है कि भाई कौन से देश में, तो ये सब हम जानते हैं भारत में है, है ना। राज्य कौन सा है तो ये भी सोचने वाली बात नहीं है, उत्तर प्रदेश में है। जिला कौन सा है ध्यान रखिए फैजाबाद, और ये लखनऊ से 135 किलोमीटर दूर है। आप जानते हैं यहाँ पर अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि है और वहां पर श्री राम का मंदिर जो है वो निर्माणाधीन है और जल्दी बनकर तैयार होगा। और कहीं ना कहीं उस सब के बीच इस तरह के आयोजन जो है वो ये दर्शाते हैं कि अब जो है जनता बेसिकली कोरोना के उस काल से, उस भयानक समय से बाहर निकल के आई है और अपने जीवन में वो छोटी-छोटी प्रसन्नताएं तलाशती है। और ये इतना बड़ा रिकॉर्ड लोगों के उत्साह को दर्शाता है, जहां पर लगभग पौने सोलह लाख जो है वो दिए जलाए गए और Guinness book of world record जो है वो दर्ज हुआ। अगला है honesty shops has been open in Kerala in which district. मतलब ये कि ईमानदारी की दुकानें किस जिले में खोली गई है ना। तो आपको बता दूं कि केरला का एक जिला है, हालांकि ये सारे केरला के जिला है या जिले हैं, डिस्ट्रिक्ट हैं, तो क्या पालक्कड़ में खुली ईमानदारी की दुकान, या कोची में खुली, या तिरुवनंतपुरम में खुली, या एर्नाकुलम में खुली, कहां पर खुली ईमानदारी की दुकान, किधर खुली? तो दोस्तों आपको बता दूं ईमानदारी की दुकान जो है वो बेसिकली एर्नाकुलम में खुली। कहां पर खुली? एर्नाकुलम में। अब एर्नाकुलम में दुकान खुली है ईमानदारी के, पर ये ईमानदारी की दुकानें क्या हैं? तो दोस्तों केरल के एर्नाकुलम में जिले के स्कूलों ने जो है कक्षा 12 तक के लिए जो है ये ईमानदारी की दुकानें खोली हैं। इन दुकानों में कोई भी दुकानदार या सेल्समैन नहीं होगा। ईमानदारी की दुकान मतलब ये कि जो भी करना है बच्चे खुद ही करेंगे, बारहवीं तक के बच्चे, इसमें कोई सेल्समैन नहीं है ना, इसमें कोई दुकानदार नहीं है ना। और यहां पर स्टूडेंट जो है वो खुद जो भी सामग्री परचेस करेंगे, जैसे ये आप देखिए पेन है, पेंसिल है, रजिस्टर है, फाइल कवर है, जो भी है, तो स्टूडेंट जो भी सामान परचेस करेंगे वहां पर वो खुद सामान का जो है, जो उस पर रेट लिखा है वो कैलकुलेट करेंगे और पैसा जो है वो डब्बे में डाल देंगे। या फिर आपने बड़ा नोट दिया है, खुले पैसे हैं, तो आप खुद बॉक्स में से उतने पैसे वापस लेंगे जितना आपका बनता है और बाकी जितने की कीमत का सामान लिया वो पैसा आप वहां वापस दे देंगे। तो कहने का मतलब यह है कि इससे ट्रस्ट बिल्ड होगा, है ना, विश्वसनीयता बढ़ेगी और बच्चों में जो है विश्वास की भावना और ईमानदारी की भावना जो है वो पैदा होगी, आदत बनेगी, ईमानदारी एक आदत बनेगी। तो ईमानदारों की दुकानें जो है वो कहां पर खोली गई ईमानदारी की दुकानें, तो आप ध्यान रखेंगे एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट केरला, केरला के एर्नाकुलम में जो है ये खोली गई है। अगला जो खबर दोस्तों, जैसे कि आपने पढ़ा था अभी थोड़ी देर पहले, Yuvraj Singh become the brand ambassador for third T twenty cricket world cup, it will be organise in which country, ये किस देश में आयोजित किया जा रहा है? तो आपको बता दूं कि भारत में आयोजित किया जा रहा है, है ना। तीसरा third blind T twenty world cup है और ये जो third blind T twenty world cup है ये बेसिकली कहां आयोजित हो रहा है? तो आप ध्यान रखेंगे ये भारत में आयोजित हो रहा है, third blind T twenty world cup, ठीक है। और आ, किसको बनाया है इसका एम्बेसडर? हालांकि ये दिसंबर में आयोजित किया जाएगा, इसका एम्बेसडर बनाया गया है युवराज सिंह को, ये आप याद रखेंगे। भारत में ही आयोजित हो रहा है। हालांकि इससे रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन आपको बताऊं तो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भैया अभी तक जो विनर्स रहे हैं ब्लाइंड टू ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, सबसे पहले जो ब्लाइंड्स का वर्ल्ड कप हुआ था 2012 में हुआ था, इंडिया में आयोजित हुआ था और इंडिया ने ही वो जीता था, है ना। हम वर्ल्ड कप के विनर हैं 2012 के। हम 2017 में भी ब्लाइंड जो है टीम उसके जो है blind T twenty world cup उसके विनर है, ये भी 2017 में हुआ, दूसरा था। और तीसरा जो है वो बेसिकली अब आयोजित होने जा रहा है दिसंबर 2022 में। आपको बता दूं कि आई अजय कुमार रेड्डी, ये नाम लिख लीजिए, I Ajay Kumar Reddy will be the captain of Indian team. ये जो है बेसिकली कैप्टन रहने वाले हैं, है ना, मतलब कि कप्तान रहने वाले हैं आई अजय कुमार, जो भारतीय टीम के कप्तान होंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। FATF financial action task force blacklisted Myanmar, FATF का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? तो FATF financial action task force जो है दोस्तों, ये बेसिकली म्यांमार को इसने ब्लैकलिस्ट कर दिया है, लेकिन अभी थोड़े दिन पहले ये पाकिस्तान को इसने ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया है ना। आपको बता दें फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग पर नजर रखती है। मनी लॉन्ड्रिंग का पैसे का जो उपयोग है वो आतंकवाद और दूसरी अन्य गलत गतिविधियों में लग, लगाए जाने पर यह नजर रखती है, उस पर रोक लगाती है। और फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने फिलहाल म्यांमार को ब्लैक लिस्ट किया, जिसकी वजह यह है कि म्यांमार जो है वो कहीं ना कहीं वहाँ पर सैन्य शासन है और वहाँ पर लोकतंत्र जो है ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है और पैसे का उपयोग गलत तरीके से गलत एक्टिविटीज में हो रहा है, और इसीलिए एफएटीएफ ने म्यांमार को ब्लैकलिस्ट किया है और पाकिस्तान को जो है बेसिकली वो ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया है। जितना भाई ज्यादा ब्लैक लिस्ट मतलब ये कि ये देश किसी लायक नहीं है, दुनिया का कोई देश मदद नहीं करेगा, हेल्प नहीं करेगा, कोई बैंक लोन नहीं देगा, है ना, क्योंकि वो सही उपयोग में नहीं ला रहा है पैसा। दूसरी बात यह कि ग्रे लिस्ट है तो भाई थोड़ी बहुत संभावना होती है, है ना, तो पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया मतलब आसानी से उसे अब लोन वगैरह मिल पाएगा। प्रॉब्लम होती है जब ब्लैक लिस्ट में होते हैं, ग्रे लिस्ट में होते हैं। अब नॉर्मल वाइट है मतलब ये कि बढ़िया सब देश चल रहा है और कोई भी शक की गुंजाइश नहीं, आप पैसे का उपयोग सही कर रहे हैं, है ना, आतंकवाद वगैरह या गलत कामों में आपका पैसा नहीं लग रहा है। इसका मतलब है अगर आप इन दोनों ही, मतलब कोई देश अगर ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट में नहीं है, किसकी लिस्ट में? FATF, financial action task force. ये पाकिस्तान के साथ झंडा इसीलिए मैं आपको दिखा रहा हूं क्योंकि हाल ही में पाकिस्तान को एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से बाहर किया गया है, है ना, मतलब ये कि अब वो अच्छा देश माना जाएगा। और दूसरी बात ये कि विदेशों से उसे लोन लेना आसान हो जाएगा। पाकिस्तान पिछले कुछ वर्षों में ये प्रूव करने में कामयाब रहा कि आतंकवाद पर अब वो पैसा जो है वो खर्च नहीं करता है और आतंकवाद पर लगाम लगाने की पूरी कोशिश कर रहा है। तो इसी वजह से एफएटीएफ ने जो है पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया। विदेशों से इन्वेस्टमेंट लाना और उधार लेना जो है पाकिस्तान के लिए अब आसान बन जाएगा। दोस्तों आज के होमवर्क क्वेश्चन की बात करते हैं। आपके लिए होमवर्क ये है कि एक बुक आई है जिसका नाम है from dependence to self reliance. From dependence to self reliance ये बुक है और इस बुक के ऑथर कौन है ये आप बताइए। क्या एस जयशंकर है, क्या राजीव महर्षि है, क्या विमल जालान है, क्या राजीव पंत है, ये आपको हमें बताना है। और इस बुक में किस बारे में बात हुई ये भी आप बताएंगे। ये आज का होमवर्क है आपका। और दोस्तों बताइएगा कि आज की जो खबरें हैं ये कैसी लगी आपको, और भी कौन से टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हैं और किस तरह से करंट अफेयर पढ़ना चाहते हैं, किस टाइमिंग पर करंट अफेयर पढ़ना चाहते हैं। अगर कोई भी सुझाव आपके मन में है तो जरूर हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा, हम उस पर जरूर विचार करेंगे। दोस्तों Magnet Brains banking एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जो आपको फ्री एजुकेशन देता है विद मेंटेनिंग 100% एजुकेशनल क्वालिटी। तो अगर आप एजुकेशन की क्वालिटी में विश्वास रखते हैं या क्वालिटी एजुकेशन में विश्वास रखते हैं तो हम तक जरूर आइए। मतलब ये कि Magnet Brains banking को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। मिलते हैं आपसे अगले दिन, मतलब कि कल के Current Affairs के वीडियो में। आज के लिए फिलहाल इतना ही। थैंक यू एवरीवन, जय हिंद।